हाय फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है सभी अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे। फ्रेंड्स, मैं अमरदीप, स्वागत है आपका मेरे YouTube channel medical lab testing knowledge में। दोस्तों, आज मैं इस वीडियो के अंदर बात करूंगा Lung Cancer की, फेफड़ों का कैंसर क्या होता है, इसके सिम्टम्स क्या होते हैं दोस्तों, ये कितने टाइप्स का होता है। तो वीडियो को पूरा देखिएगा। अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज लाइक कीजिएगा और जो चैनल पर नए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। तो शुरू करते हैं दोस्तों, जो आज का हमारा टॉपिक है कि Lung Cancer क्या है। दोस्तों, जैसा कि आपने सुना होगा, देखा होगा कि कैंसर बहुत टाइप के होते हैं। जिस हमारे बॉडी पार्ट में जहां भी कैंसर होता है उसको उसी के नाम से जाना जाता है। जैसे कि अगर हमारा लंग में कैंसर है तो उसको लंग कैंसर बोलते हैं, ब्रेस्ट में कैंसर है तो ब्रेस्ट कैंसर हो गया, ठीक है, endometrium cancer, cervical cancer, colorectal cancer, pancreatic cancer, बहुत टाइप के कैंसर होते हैं। तो दोस्तों, आज हम बात करते हैं यहाँ पर Lung Cancer की, Lung Cancer है क्या, फेफड़ों का कैंसर क्या होता है, इसके सिम्टम्स क्या होते हैं, कैसे पता करें हम कि हमें लंग कैंसर होने वाला है। दोस्तों, लंग कैंसर एक ऐसा कैंसर होता है जो कि हमारे फेफड़ों में शुरू होता है, यानी कि हमारे लंग्स में स्टार्ट होता है। दोस्तों, लंग्स हमारी चेस्ट में मौजूद दो स्पॉन्जी ऑर्गन्स होते हैं, जैसा कि सभी को पता होगा इसके बारे में। तो दोस्तों, जो आपके सांस लेने पर ऑक्सीजन लेते हैं और जब आप सांस छोड़ते हैं तो कार्बन डाइऑक्साइड रिलीज करते हैं। दोस्तों, आंकड़ों की बात करें तो लंग कैंसर जो है ये दुनिया भर में बहुत ही खतरनाक कैंसर इसको माना जाता है और इससे जो डेथ रेट है ना वो भी बहुत ज्यादा है। उसमें सबसे प्रमुख कारण माना जाता है लंग कैंसर को। दोस्तों, अगर एक्सपर्ट की बात करें तो एक्सपर्ट के अनुसार जो लोग अत्यधिक स्मोक करते हैं, ज्यादा स्मोक करते हैं, उनमें लंग का कैंसर होने के जो चांसेस हैं वो थोड़े ज्यादा रहते हैं। हालांकि जो लोग स्मोक नहीं भी करते हैं उनमें भी दोस्तों लंग कैंसर होने का खतरा बना रहता है। दोस्तों, लंग का कैंसर क्यों होता है, इसकी शुरुआत और ये कैसे फैलता है, ठीक है, तो बात करते हैं दोस्तों कि लंग के कैंसर की शुरुआत आमतौर पर कैसे होती है। दोस्तों, फेफड़ों के कैंसर के ज्यादातर मामले स्मोक के कारण माने जाते हैं कि जो लोग ज्यादा स्मोक करते हैं उनको सबसे ज्यादा चांसेस रहते हैं लंग्स कैंसर होने के। दोस्तों, लंबे समय तक स्मोक करने की वजह से तंबाकू के धुएं और अन्य कार्सिनोजेन्स की वजह से जानलेवा केमिकल्स फेफड़ों के संपर्क में आते हैं। इससे क्या होता है कि हमारे डीएनए में बदलाव होता है, हमारे डीएनए के अंदर चेंजेस आता है और ये ही आगे चलकर लंग कैंसर के कारण बनता है। दोस्तों, कार्सिनोजेंस की वजह से रेस्पिरेटरी सिस्टम को नुकसान पहुंचता है। किसी भी नुकसान पर हमारा शरीर इंस्टेंट प्रोसेस देता है, इंस्टेंट उसका प्रतिक्रिया करता है उसके लिए और उसको रिपेयर करता है, उसकी मरम्मत करता है। हालांकि कुछ हानिकारक पदार्थों के संपर्क में लंबे समय तक रहने से यह नुकसान ऐसी कंडीशंस में पहुंच जाता है जहां से इसकी मरम्मत करना, इसका रिपेयर करना काफी मुश्किल हो जाता है।
दोस्तों तब ये जो Lung Cancer है इसका कारण बनता है, जहां से हमें लौटना संभव नहीं होता, काफी मुश्किल हो जाता है, काफी कॉम्प्लिकेटेड हो जाता है। बात करते हैं दोस्तों कि लंग का कैंसर कैसे फैलता है। दोस्तों नॉर्मली तौर पर बात करें तो जो फेफड़ों का कैंसर है, लंग कैंसर तेजी से फैलता है। स्मॉल सेल्स का जो फेफड़ों का जो कैंसर है ये धीरे धीरे बढ़ता है और अदर्स जैसे कि नॉन स्मॉल सेल्स कैंसर जो लंग का कैंसर होता है ये मुकाबले अधिक तेजी से फैलता है। 70% मामलों में दोस्तों डायग्नोसिस के समय स्मॉल सेल्स लंग का कैंसर फैल चुका होता है। बात करें दोस्तों इसके सिम्टम्स की कि इसके सिम्टम्स क्या होते हैं, लंग कैंसर के सिम्टम्स। दोस्तों लगातार खांसी आना, कई बार हमें खांसी के अंदर ब्लड और हमारा जो बलगम का कलर है वो जैसे जंग लगा होता है ना, इस टाइप का हमारे स्पुटम का कलर हो जाता है। हमारे सीने में दर्द हो सकता है, गहरी सांस लेने या खांसी होने पर यह दर्द बढ़ता है। अचानक से हमारा वजन कम होने लगता है, हमें भूख की कमी हो जाती है, सांस लेने में प्रॉब्लम होती है, ठीक है, हमें कमजोरी महसूस हो सकती है, हमारी आवाज जो है वो एक तरीके से बैठ जाती है। कई बार दोस्तों हमारे स्पुटम के अंदर ब्लड भी आ जाता है, ठीक है। तो दोस्तों ये सारे जो सिम्टम्स हैं ये हमें लंग कैंसर में देखे जाते हैं। बात करते हैं दोस्तों कि लंग कैंसर के टाइप्स कौन कौन से होते हैं, क्योंकि ये बड़ा सवाल रहता है कि लंग कैंसर में भी दोस्तों कई टाइप होते हैं। तो यहां पर मैं बात करने वाला हूं कि लंग कैंसर के कौन कौन से प्रकार हैं। दोस्तों लंग कैंसर के कॉमनली 5 टाइप होते हैं, जैसे कि दोस्तों स्मॉल सेल्स लंग कैंसर, दूसरा है दोस्तों non small cells lung cancer, तीसरा है दोस्तों adenocarcinoma lung cancer, squamous cells carcinoma और लार्ज सेल्स कार्सिनोमा। तो दोस्तों ये 5 टाइप के लंग कैंसर होते हैं, ठीक है। तो दोस्तों अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज वीडियो को लाइक कीजिएगा और दोस्तों जिन्होंने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं एक नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.